अगर आप चाहते हैं कि आपका शरीर पूर्ण रूप से साफ हो जाए, आपकी आंतें, आपका लीवर, आपकी किडनी पूरी तरीके से डिटॉक्स हो जाएं, तो ये दो चीज़ें आज से ही खाना शुरू कर दीजिए। इससे आपको बेहद लाभ मिलेंगे, आपका पूरा पेट साफ होगा। इन दोनों चीज़ों को एक साथ खाने की ज़रूरत नहीं है, एक एक करके भी आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। इससे आपका पित्त की थैली भी क्लीन होती है, जो कि बहुत ही कम ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे पित्त की थैली की सफाई होती है। तो इन दोनों चीज़ों से पित्त की थैली की भी सफाई होती है और किडनी और लीवर भी डिटॉक्स होते हैं, आंतें भी साफ होती हैं। तो अगर आज की ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक करें और इसे सभी के साथ में शेयर करें। देखिए, मैं आपको बता दूं, हमारे आसपास ऐसे बहुत सारे सीजनल फ्रूट्स आते हैं जो कि हमारी बॉडी को डिटॉक्स भी करते हैं और शरीर में मल्टीविटामिन्स की कमी को पूरा भी करते हैं। सबसे ज़रूरी और सबसे अहम बात होती है कि हमारा पेट कितना स्वस्थ है। अगर आपके पेट स्वस्थ नहीं है तो आपका शरीर स्वस्थ हो ही नहीं सकता। मैक्सिमम जितनी भी समस्याएं आती हैं वो पेट की गड़बड़ी की वजह से ही आती हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने पेट को स्वस्थ रखें, पेट को साफ रखें। पेट जितना ज़्यादा साफ रहेगा, जितनी उसमें कम गंदगी होगी, उतनी ही समस्याएं आपके शरीर को कम होंगी। क्योंकि ये तो आप भी जानते हैं कि अगर शरीर में गंदगी इकट्ठी होगी तो वो जा कर के नसों में अटक जाएगी, नसों से वो शरीर के अलग अलग हिस्से में पहुँचेगी। जैसे कहीं गंदगी हार्ट में पहुँचेगी तो हार्ट ब्लॉकेज आएगा, पैरों की तरफ जाएगी तो वेरिकोज वेन्स का प्रॉब्लम आएगा, शरीर के किसी और हिस्से में जाकर के अटक जाएगी तो वहाँ पर नसों में जो है ब्लड का फ्लो कम हो जाएगा और सुन्नपन आने लग जाएगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने पेट को साफ रखें। इसके लिए ज़रूरी होता है कि आप कुछ ऐसी चीज़ें अपनी डाइट में शामिल करें जो कि आपके पेट को क्लीन करें और वो भी नेचुरल प्रोसेस से। तो उसमें सबसे पहले नंबर पर आती है नाशपाती। आपको बता दें, अगर रोज़ाना एक नाशपाती आप अपनी डाइट में शामिल करना शुरू कर दें तो इससे आपका पेट बिल्कुल नेचुरल तरीके से साफ होता है और मात्र तीन दिन के अंदर कि चाहे कितना भी सालों भी पुराना क्यों ना मल आपके पेट में इकट्ठा हो, कितनी भी गंदगी क्यों ना हो, वो पूरी क्लियर हो जाती है अगर लगातार तीन दिन तक एक नाशपाती आप अपनी डाइट में शामिल कर लेते हैं। लेकिन नियम यह है कि उसे सुबह खाली पेट आपको खाना होगा। अगर सुबह खाली पेट आप एक नाशपाती लगातार तीन दिन तक खा लें तो इससे आपकी आंतें पूर्ण रूप से साफ हो जाती हैं, शरीर में गंदगी पूरी तरीके से साफ हो जाती है, लीवर और किडनी भी आपके साफ हो जाते हैं और पित्त की थैली के अंदर जो भी गंदगी होती है वो भी क्लियर होती है। और लगातार एक महीने तक सुबह खाली पेट अगर आप नाशपाती को खा लेते हैं तो इससे पित्त की थैली के अंदर बनने वाली जो पथरियाँ होती हैं वो भी धीरे धीरे करके घुलने लगती हैं और आपको इससे काफ़ी लाभ मिलते हैं। हालांकि जो नाशपाती है वो पोषक तत्वों से पूर्ण रूप से भरपूर होती है, आपको और भी लाभ देती है, लेकिन सबसे ज़्यादा फायदा ये आपके पेट की सफाई करने में करती है, तो इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। दूसरी जो चीज़ है वो है पपीता। आपने देखा होगा लोग आजकल सबसे ज़्यादा परेशान रहते हैं पेट से जुड़ी समस्याओं से। किसी को गैस, एसिडिटी, ब्लॉटिंग, कब्ज़ कुछ ना कुछ लगा ही रहता है, जिसकी वजह से अक्सर या तो सर में भारीपन रहता है या फिर मन किसी काम में नहीं लगता, हमेशा चिड़चिड़े से रहते हैं। तो ऐसे लोगों को पपीते को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए।
नाशपाती तो हर सीज़न में नहीं मिल पाती है, लेकिन पपीता आपको हर सीज़न में अवेलेबल रहता है। आप क्या कीजिएगा, अपने वज़न के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा, मान लीजिए अगर आपका 50 किलो वज़न है तो आप ऐसे में लगभग 250 या 300 ग्राम पर पपीता सुबह खाली पेट अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। इससे क्या होगा, पका हुआ पपीता सुबह खाली पेट खाने से इससे आपकी पुरानी कब्जियत दूर होगी, आपकी नसों का ब्लॉकेज खुलेगा, आपका हाई कोलेस्ट्रॉल कम होगा, आपके शरीर में खून साफ होगा, पहले से बेहतर तरीके से खून बनेगा और इसके अलावा भी आपको ढेर सारे लाभ मिलेंगे। आपको गैस नहीं बनेगी, खाना मिनटों में पचेगा और बहुत सारे लाभ मिलेंगे। लेकिन आपको बता दूं, किसी भी फ्रूट्स को खाते समय एक बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि फ्रूट्स में अपने बहुत सारे पोषक तत्व और गुण होते हैं। उसमें सोडियम, उसमें फास्फोरस, उसमें जो है कैल्शियम, उसमें आयरन, उसमें फाइबर, सब कुछ होता है। तो अलग से उसके ऊपर नमक मिर्च डाल के खाने की कोई ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। जो भी जिस नेचुरल सोर्स के साथ आपके पास वो फ्रूट्स आया है उसी तरीके से उसको खाइए। कभी भी पपीते के ऊपर या नाशपाती के साथ आप मिर्ची मसाले ऐड करके या नमक ऐड करके बिल्कुल ना खाएं, इससे आपको फ्रूट के पूरे बेनिफिट्स नहीं मिलते हैं। हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि जो जितने भी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हैं इनमें ऑलरेडी सोडियम है, तो आपको अलग से सोडियम ऐड करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। इन्हें नेचुरल तरीके से लें ताकि ये पूरे बेनिफिट्स आपकी बॉडी को दे सकें। उम्मीद करती हूँ आज की छोटी सी जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करें और इसे सभी के साथ में शेयर करें। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना खूब ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye. नमस्कार।